नमस्कार दोस्तों ये भारती अर्तिवस्ता सामान ग्यान का पार्ट दो वीडियो है और आप से नम्र निवेदन है कि आप वीडियो देखते हैं तो छोड़ बहुत ही कम टाइम लगेगा आप वीडियो को लाइक एंड से जरूर करें अगर आपको वीडियो पसंद आती है त ता इसका 121 क्वेश्चन है कि भारती गड़राज जिका पहला पूर्ण कालिक बजट किस ने हád तो यह तक यह नहीं यह desemben गड़ी का ना जई होना चाहिए यह थोड़ा मिश्टए गया है , तो इक क्वेश्चन कं भी हुआ है 1950-1951, यानि 1950 से 1951, नेक्ष्ट है, देश में किन प्रधान मंत्रियों को स्वयम बजट प्रस्तूत करने का स्रे हासिल है, यानि किन प्रधान मंत्रियों स्वयम बजट प्रस्तूत किया है, तो वो है जवाला नहरू, इंद्रा गांधी और राजिव गांधी, यानि तीन ऐसे परतार मंद्ट्री को कुणुद कान्धि नेफ इसरे सून आधारित बजट प्रस्तूत करने की परम्परा किस ने डाली इक मात्र महिला को रहे हैं तो काफी important question हो गया यह इंद्रा गाले केवल एक मात्र जो वित्त मंत्राले कारबाद समालने वाले महिला है इंद्रा गाले बिटिस पूर्व भारत में किस सासक ने गहाटे के बजट को अपनाया था तो वह है मुहम्मद बिन गलत काफी important है इतीहास के दो पूजट कोड़ से कि ब्रिटिस पूर भारत में किस आसक ने घाटे के बजट को अपनाया था तो है मुहम्मद बिन तुगलक नेक्स्ट कार या परिणाम या लच्छों की प्राप्त के आधार पर सरजित बजट क्या कहलाता है तो वह कहलाता है निस्पादन बजट एवं पूजी गत भुगतानों को किस बजट में समलित किया जाता है तो वह है पूजी बजट नेक्स्ट किस बजट के अंतरगत किसी भी विभाग अथ्वा संगठन द्वारा प्रस्तावित वह की प्रतेकमद को बिलुकुल नईमत मान लिया जाता है तो वह सून आधारित बजट नेक्स्ट बजट का वह रूप क्या कहलाता है जिसमें बजट को लिंग्विसेश के आधार पर त्यार किया जाता है या बजट में लिंग्विसेश के लिए अलग से बजटी प्रावधान किया जाता है तो वह है जेंडर बजट नेक्स्ट जिस कर की अदाईगी उस उसी व्यक्तिद्वारा की जाती है, जिस पर वहा कानूनी रूप से लगाया जाता है, उसे क्या कहा जाता है, तो वो होता है प्रतच्छ का, यानि प्रतच्छ कर वो होता है, इस पर लगाया जाता है, उसी को अदा करना पड़ता है, नेक्स्ट कोश्चन है, आय कर, निगम कर धन कर, संपदा कर, उपहार कर, वय कर, वा ब्याज कर, किस तरह के कर हैं, तो यह सभी कर कैसे हैं, प्रतच कर हैं, नेक्स्ट, सीमा सुल्क, उतपा सुल्क, सेवा कर, वा केंदरी विक्री कर, किस तरह के कर हैं, वो है अप्रतच कर, और अब नया कर आओ गया जी अश्टी, तो वो भी अप्रत्रच करके लिष्ट में हैं। किसी भी देश के घरेलू भोगोलिक सीमा के अंतरगत एक लेखा वर्स में सभी उत्पादकों ब्राइकट में सामान निवास्यों तथा घेर निवास्यों दोरा अतरपादित समस्त वस्तुओं यह उएम सेवाओं के बाजार मूल के योग को क्या कहते हैं। तो उसे सकल घरेलू उत्पाद कहते हैं। नेक्स्ट है महबूब उलहक के सहयोगी कौन थे। तो उनके सहयोगी थे एके सेन तथा सिंगर हंस। नेक्स्ट है महबूब विगास सूचकांग की अब दहड़ा का प्रतिपादम कब किया गया। तो इसका प्रतिपादम 1990 में किया गया। नेक्स्ट है, मानों विकास सूचकांग में काउन काउन से सूचकांग समझित किये जाते हैं, तो इसमें जो समझित किये जाते हैं, जीवन प्रत्यासा सूचकांग, सिच्छा सूचकांग, तथा सकल घरेलू उतपास सूचकांग, यानि मानों विकास सूचकांग में तीन सू कि आर्थिक हुद सम्रत दर क्या है और थिग विगास निवल राष्टि उतपास अर्थिवर्तन में परिवर्तन के दर यानि अन पी तो काफी से इंप्रॉर्टन्ट कोपेट्ट वश्चन है कि आर्थिक सम्रद्धर और रधिवीकास तर याद रखना इस अंरतफिक होगी तो वो सकल घ्रीड पाज GDP में परिवर्तन होगा और अर्थिकर विकास की बात होगी तो निवल राष्टिड पाज नन्प में परिवर्तन की तर होगे ठीक है नेक्स्ट कोश्चन की तर बढ़ते हैं भारती अर्थिविवस्ता के प्रात्मिक छेत्र में क्या सामिल है करस तता पसपालन वन उद्धोग तता लेट बनाना मचली पालन तता खनन उद्धकनन नेक्स्ट भारती अर्थिविवस्ता के तरतियक छेत्र में क्या सामिल है परिवाहन वसंचार व्यापार होटल जल्पा निग्रह बैंक बीमा इस्तावर संपदा आवास ग्रोहों का स्वामित्तों तथा व्यवसाइक सेवाएं साजनिक सेवाएं एव अन्द सेवाएं इस भारती अर्थिवस्ता के तत्यक छेत्र में सामिल है आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट जरूर करें और वीडियो को लाइक जरू करते हैं जिससे मैं समझूं कि मेरा वीडियो कुछ अच्छा था कुछ लोगों को यलिए यह लादायक रहा कुछ लोगों को जानका जारी देने में सफल सिद्ध हुआ है तो आप लाइक एंड शेयर जरूर करें